बाल मनोविज्ञान का यह तीसरा क्लास है। पार्ट वन क्लास और पार्ट टू क्लास को अच्छे से सपोर्ट और सहमति दिया, इसलिए हम पार्ट थ्री वीडियो लेकर आए हैं, जो आपके hostel warden में दस नंबर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। साथ ही शिक्षक भर्ती के लिए आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्लास है, ठीक है। अगर आप hostel warden और शिक्षक भर्ती, लेबर इंस्पेक्टर की तैयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को लाइक करते हुए चलेगा, ठीक है। और पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके रख लीजिएगा। तो चलिए बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के जीके क्वेश्चन एंड answer देखेंगे, जो आपके hostel warden में दस नंबर का नए पैटर्न के हिसाब से प्रश्न पूछा जा रहा है। ये आपका पार्ट थ्री वीडियो है। अच्छा सपोर्ट किया, इसीलिए मैं पार्ट थ्री वीडियो लेकर आया हूँ। अगर पार्ट वन वीडियो और पार्ट टू वीडियो आपने नहीं देखा है, जो नए बच्चे हैं वो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में जाके देख सकते हैं, या फिर अगर आप watssap group पर जुड़ना चाहते हैं तो वो भी डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है। और जितने भी बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करते जाइए। कमेंट करने से बहुत ही अच्छा फील मिलती है। बच्चे की बुद्धि लंबी जो नब्बे से एक सौ दस के जो मध्य होता है उसको कौन सा बुद्धि कहा जाता है? तो ऑप्शन ए सामान्य बुद्धि, ऑप्शन बी प्रखर बुद्धि, ऑप्शन सी उत्कृष्ट बुद्धि या ऑप्शन डी प्रतिभाशाली बुद्धि। तो देखिए जो नब्बे से एक सौ दस के जो बीच में होता है उसको सामान्य बुद्धि कहा जाता है। कौन सा बुद्धि कहा जाता है? सामान्य का मतलब होता है नॉर्मल, नॉर्मल ज्ञान को सामान्य बुद्धि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बच्चे के लिए निःशुल्क है ना, जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा जितने बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं। ये आपके hostel warden के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपने अगर दोनों वीडियो को सपोर्ट किया है इसीलिए मैं आपका पार्ट थ्री वीडियो लेकर आया हूँ, ठीक है। तो चलिए ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, निःशुल्क के अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चों के लिए लागू है? तो ये आपका छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए लागू है। एक बार इसको नोट कर लीजिएगा या फिर याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर वीडियो को दोबारा डाउनलोड करना चाहते हो तो कर सकते हो। एक बच्चे की बुद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? तो देखिए एक बच्चा है जिसकी वृद्धि के लिए उसका विकास के अध्ययन के सर्वाधिक अच्छी विधि तो कौन सा है? ऑप्शन ए मनोविश्लेषण विधि, ऑप्शन बी तुलनात्मक विधि, ऑप्शन सी विकासी विधि, ऑप्शन डी सांख्यिकी विधि। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, विकासी विधि। देखिए ये जो प्रश्न मैं लेकर आया हूँ ये विगत वर्षों में कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसीलिए मैं लेकर आया हूँ पार्ट थ्री वीडियो, ठीक है। ऐसी और वीडियो देखना चाहते हो, अगर आगे अगर पार्ट फोर वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो में कमेंट करके बताइए कि इस वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगता है तो हम पार्ट फोर वीडियो लाएंगे, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो कोई दिक्कत नहीं, हम पार्ट फोर वीडियो नहीं लाएंगे।
चलिए इसका आंसर आप लोग बताइएगा क्या आएगा। तो देखिए इसका आंसर गार्डनर ने सात बुद्धि का अधिमान निर्धारित किया है, इनमें से कौन सा नहीं है। तो देखिए गार्डनर ने आपको सात बुद्धि का जो आप मैं थ्योरी क्लास कराया था, है ना, वो दो दिन हुआ है आपका, मैं थ्योरी क्लास कराया हूँ, जिसमें आपका बिल्कुल ये क्लास अटेंड किए थे। जितने भी बच्चे को पता है जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। तो इनमें से कौन सा नहीं है, तो आप सभी को पहले बता देना चाहता हूँ कि ऑप्शन बी होगा भावनात्मक बुद्धि, जो आपका सात बुद्धि के अधीन निर्धारित नहीं किया गया था। जबकि कौन कौन से किया गया था तो आप लोग एक बार नोट कर लीजिएगा। देखिए पहला स्थान संबंधी बुद्धि, तीसरा है अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि और उसके बाद भाषात्मक बुद्धि। ठीक, अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि हो गया है, स्थान संबंधी बुद्धि। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष है, मान लो कोई एक, एक व्यक्ति है जिसकी बच्चे की मानसिक आयु, कमेंट ना करें ना, वार्षिक आयु पाँच वर्ष है तो वास्तविक आयु चार वर्ष है, तो उस बच्चे की बुद्धि लंबी कितनी होगी? तो वन टू फाइव यानी कि एक सौ पच्चीस। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, वीडियो कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो आपको काफ़ी पसंद आता है, अगर लाइक वीडियो में आता है, है ना, तो आपको पार्ट फोर वीडियो हम लाएंगे, पार्ट फोर वीडियो लाएंगे। पार्ट वन वीडियो और पार्ट टू वीडियो को आपने फुल सपोर्ट किया है, इसीलिए मैं पार्ट थ्री वीडियो लेकर आया था, जिसमें आपका पार्ट फोर नेक्स्ट टाइम में लाएंगे। ठीक है, तो वीडियो में एक बार कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है यह वीडियो। चलिए, मनोविज्ञान की शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा है? तो option A B N Jha ने, option B Skinner, option C Davis या ऑप्शन डी वुडवर्थ। ये जितने भी सभी है ये सभी आपका मनोवैज्ञानिक है। ठीक है, ये सबके आपके मनोवैज्ञानिक है, सबका अलग अलग अकॉर्डिंग टू आपको मैं बता रहा हूँ। ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्लास में ले रहा हूँ जिसमें मनोविज्ञान की क्लास चल रही है। ठीक है, मनोविज्ञान बाल विकास से पूछे गए प्रश्न। तो मनोविज्ञान में शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है आपका किसने कहा था? ऑप्शन बी स्किनर ने कहा था। किसने कहा था? स्किनर ने कहा था। वेरी गुड, जितने लोगों ने आंसर बी दिया है उन लोगों का आंसर सही है। अब बताइएगा कि हिंदी अक्षरों को बालक की आयु पहचानने लगते हैं। तो देखिए ये पाँच वर्ष में देखिए सभी बच्चे अच्छे से होशियार हो जाते हैं और बालक जो आयु में सभी को पहचानने लगते हैं, जैसे पढ़ने लिखने में माहिर हो जाते हैं। पाँच वर्ष की जो अवधि चार पाँच साल के बाद ना, तो इसमें पाँच वर्ष लेना है। ठीक है, अगर चार साल पाँच साल दिया रहेगा ना तो अधिकतम आपको पाँच वर्ष लेना ही है। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे एलेक्सिया क्या है। एलेक्सिया का मतलब होता है पढ़ने की जो अक्षमता होती है वही है एलेक्सिया। ठीक है, पढ़ने की अक्षमता, आंसर ए हो जाएगा। एक बार फिर से आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हम पार्ट फोर वीडियो लाएंगे, ठीक है। ये आपका पार्ट थ्री वीडियो है, कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, हम क्योंकि इतने मेहनत से बना रहे हैं, बिल्कुल फ्री क्लास ले रहे हैं रिकॉर्डिंग के तौर पर, है ना। तो एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि वीडियो कैसा लग रहा है और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कम से कम इस वीडियो में हंड्रेड से ऊपर लाइक आना चाहिए दोस्तों। पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु के अवधि तक मानी जाती है? सबसे पहले दोस्तों, जो लोग hostel warden की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर मैं आया हूँ, ठीक है। ये बहुत ही मेहनत करने के बाद ये क्वेश्चन मैं आपको सेट करके लाया हूँ, ठीक है। बहुत ही मेहनत करने के बाद इस क्वेश्चन को सेट किया हूँ मैं, ठीक है। तो चलिए, पियाजे की औपचारिकता संक्रियात्मक अवस्था की आयु अवधि मानी जाती है। तो मान लीजिएगा ये ग्यारह से अगर पंद्रह दिया रहेगा तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा, आंसर डी, ठीक है। एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा या फिर अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है व्यापम का, जो शिक्षक भर्ती में हर एक बार एग्जाम में पूछा जाता है, सी जी टी ई टी वगैरह में, तो ये यहाँ से भी एक प्रश्न पूछा गया है। तो गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? तो मात्र यहाँ पर देखिएगा दो सौ अस्सी दिन लगते हैं। मात्र कितने दिन लगते हैं एक बार कमेंट करके बताइएगा आप सभी, कितने दिन लगते हैं? दो सौ अस्सी दिन, आपके आंसर भी हो जाएगा। किस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया गया? ये आपके व्यापम में कई बार पूछा गया है कि ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जो अपने पुत्र को, है ना, तीन वर्ष का जो उसका पुत्र था उसको अध्ययन किया गया था, उसके बारे में रिसर्च किया गया था। तो कौन सा मनोवैज्ञानिक है? तो ऑप्शन ए पेस्टोलॉजी। याद रखना, एक बार फिर से मेरे साथ दोहराइएगा, पेस्टोलॉजी। एक बार फिर से दोहराइएगा, पेस्टो, याद होना चाहिए ना, पेस्टोलॉजी, ठीक है। ये यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो जा रहा है लिखावट में, कोई दिक्कत नहीं, मैं थोड़ा अच्छा से सॉफ्ट सॉफ्ट लिख देता हूँ, ठीक है। ये लो, चलो ये आ जाएगा आपका पेस्टोलॉजी। एक बार फिर से मेरे साथ दोहरा जाएगा, पेस्टो, एक मिनट ना, पेस्टोलॉजी, ठीक है। ये पूरा क्लियर हो गया, ठीक है। अब किस वैज्ञानिक ने तीव्र से याद रहेगा ना आपको बच्चों, याद रहेगा ना दोस्तों? चलिए आप सभी को याद हो जाएगा ना कि मनोवैज्ञानिक तीन वर्ष की पुत्र, एकदम रट्टा मार लीजिएगा, इसको रट लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन को रट लीजिएगा कि ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्ष के पुत्र का अध्ययन किया था, तो आपका आ जाएगा पेस्टोलॉजी। एक बार मैं आप सभी को फिर से पूछ रहा हूँ, वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके बता दीजिएगा। हम आप अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है पार्ट फोर वीडियो लाएंगे। वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों, वीडियो को ज़रूर शेयर करें और लाइक कर दीजिएगा। पहली बार आए हैं तो चैनल को एक बार subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। मैं जब भी रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा आपको बिल्कुल नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
चलिए, बालक का विकास होता है तो बालक का विकास कैसे होता है? बालक का विकास कैसे होता है पूछा गया है, जल्दी से बताइए, कमेंट कीजिएगा। हाँ, ऐसे ही एग्जाम में पूछा जाता है। बहुत ही मेहनत करने के बाद मैं ये पीडीएफ लेकर आया हूँ, ठीक है। बहुत ही मतलब बहुत ही सारों से मतलब तैयारी किया हूँ, इसको सिलेक्टेड किया हूँ कि इस क्वेश्चन आना है, ऐसे टाइप का मैं विगत वर्ष क्वेश्चन लेकर आया हूँ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, बालक का विकास कैसे होता है, क्यों होता है, तो देखिए आपके आंसर ए हो जाएगा, सिर से पैर की ओर। जैसे ही आपका पहला सिर बनेगा उसके बाद पैर वैर बनना प्रारंभ होता है ना, ये सब। चलिए, विकास के संबंध में गलत कथन को स्पष्ट कीजिए। तो देखिए विशिष्ट से सामान्य की ओर बिल्कुल है जो कथन है, ठीक है। तो उसके बाद सार्वभौमिक प्रक्रिया, दिशा से सिर पैर की ओर या वर्तुलात्मक गति, तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, आपका आंसर ए हो जाएगा। गर्भाधान काल की अवस्था नहीं है, तो कौन सी अवस्था नहीं है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। गर्भाधान काल की अवस्था नहीं है, आपके व्यापम में कई बार दो से तीन बार यह प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए गर्भाधान काल की अवस्था नहीं है तो आंसर ए हो जाएगा आपका शैशवावस्था है ना, जो उसकी गर्भाधान के लिए अवस्था नहीं होती, ठीक है। बाकी ये सब अवस्था होता है। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है, ये भी आपका दो से तीन बार पूछा गया है। देखिए ये जो प्रश्न है आपका दो से तीन बार आपके एग्जाम में कई बार आया हुआ है। टेट टेट के एग्जाम में पूछा गया था, सी जी टी टी में पूछा गया था, शिक्षक भर्ती में भी पूछा गया था। तो देखिए मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है आपकी मन तथा शरीर का विकास। क्या आएगा एक बार फिर से दोहराइएगा, मन तथा शरीर का विकास, है ना। चलिए अब वीडियो काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को पसंद आ रहा है तो मैं पार्ट फोर वीडियो लेकर आऊँगा। तो चलिए गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है, तो गर्भ में सबसे पहले कौन सा निर्माण होता है कमेंट करके बताइएगा। ऑप्शन ए पैर का, ऑप्शन बी सिर का, ऑप्शन सी धड़ का या ऑप्शन डी सभी का। तो देखिए बहुत लोगों ने कमेंट करके यह कहा था कि सर इसका जो आंसर होगा बी होगा, और वेरी गुड, जितने लोगों का आंसर बी आ रहा है वेरी गुड, ठीक है। जो सबसे पहले सिर का निर्माण होता है दोस्तों। चलिए जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती है, एग्जाम में कई बार ये तो कम से कम तीन से चार बार एग्जाम में पूछता ही पूछता है, चाहे आप विज्ञान की क्लास लो चाहे आप पर्यावरण की क्लास लो, वहाँ से आपका फिजियोलॉजी से ना यानी कि मनोवैज्ञानिक से प्रश्न पूछता है। तो देखिए जन्म के समय मान लीजिए जन्म हुआ रहता है उसके समय शिशु की जो कितनी हड्डियाँ होती हैं तो आपका दो सौ सत्तर होता है, बाद में जाकर वो आपका चेंज हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। जो बच्चे में जो छोटा छोटा हड्डी रहता है ना वो सब एक साथ जुड़ जाता है, फिर वो थोड़ा हो जाता है, फिर कितनी हड्डी हो जाती है दो सौ छः हड्डी हो जाती है ना। चलिए बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है, कब तक प्रारंभ करता है, चलिए एक बार कमेंट करके बताइए।
हाँ देखिए ये भी एग्जाम में एक से दो बार पूछा है। बालक अपनी माँ को पहचानने प्रारंभ करता है कितने महीने में? तो आंसर ए छः महीना, ऑप्शन बी आठ महीना, ऑप्शन सी नौ महीना, ऑप्शन डी दस महीना या ऑप्शन डी तीन महीना। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। वेरी गुड, जिन लोगों का आंसर डी आया है तीन माह, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार होता है। देखिए ये भी आपके एग्जाम में पूछता है, जैसे कि ये आपका एग्जाम कौन से एग्जाम में पूछा गया था मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार पूछा गया, ये आपका रेलवे ग्रुप डी में भी एग्जाम में पूछता है, रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया था और सी जी टी टी के एग्जाम में भी पूछा गया था, ठीक है। तो यह शिक्षक भर्ती में भी पूछा जाता है और hostel warden में ये आपका मनोवैज्ञानिक के दस नंबर का पूछा गया है, syllabus दिया गया है जिसमें भी आने की संभावनाएं बनती है। तो देखिए बालक के जन्म के समय शिशु का जो मस्तिष्क भार होता है आपका तीन सौ पचास ग्राम होता है। कितना ग्राम होता है? तीन सौ पचास ग्राम मात्र, याद रखना ना, शिशु के जन्म के समय। हाँ बिल्कुल आंसर बी होगा। कल्पना जगत में विचरण होता है, तो देखिए कल्पना किया जाता है ना, देखिए दुनिया में जो कल्पना होता है, अपने मन से जो कल्पना करते हैं, विचरण होता है मन से, उसको कौन सी अवस्था में करते हैं? तो शैशव अवस्था, किशोर अवस्था, बाल्यावस्था या शैशव अवस्था, जल्दी से बताइएगा। तो इसका आंसर बहुत लोगों ने किशोर अवस्था बी डाल रहा है, तो कई लोगों ने आंसर ए डाल रहा है। तो मैं कहना चाहूँगा कि जो कल्पना करते हैं ना हम लोग, तो कौन सी अवस्था होती है? तो देखिए ये आपका चौदह साल से लेकर स्टार्टिंग में आपका ये युवा अवस्था तक मान लीजिएगा, मतलब इसको बोला जाता है शैशवावस्था और किशोरावस्था, ठीक है, ये दोनों ही आएगा इसका आंसर, ठीक है। तो इसका आंसर ले लेते हैं, शैशवावस्था और किशोरावस्था, ये दोनों ही इसका आंसर होगा, ठीक है, इसका आंसर होगा। आप लोग, आप लोगों को क्लियर हुआ? जैसे हम कुछ भी कल्पना करते हैं, कुछ भी सोचते हैं ना, तो ये शैशवावस्था से स्टार्टिंग हो जाता है। बालक मुख्य मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है कितने में? देखिए ये बालक है जो है आपका रंगों की पहचान के बारे में बात कर रहा है, यानी कि देखिए बालक जो है पढ़ाई लिखाई में ध्यान देने लगता है, पढ़ाई स्कूल जैसे हम भेजते हैं ना उसको, तो वो थोड़ा पढ़ने लिखने में थोड़ा समझदारी दिखाने लगता है। तो कितने साल में आता है ये जो समझदारी है आपका? कम से कम पाँच से छः साल के में। तो ऑप्शन दिया होगा ये देखिए पाँच वर्ष, बिल्कुल सही है ऑप्शन ए जितने लोगों का आ रहा है, है ना। एक बार फिर से मैं आप लोगों को पूछ रहा हूँ कि वीडियो कैसा लग रहा है, कमेंट करके बताइए प्लीज़ कैसा लग रहा है आप लोग को। अगर देखिए पार्ट वन वीडियो में आपने अच्छा सपोर्ट किया है, पार्ट टू वीडियो को भी आपने अच्छा सपोर्ट किया है, ये आपका पार्ट थ्री वीडियो है जो कि चल रहा है। अगर इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा लाइक आ जाता है, वीडियो में अच्छा खासा कमेंट आ जाता है, तो मैं आपको पार्ट फोर वीडियो अवश्य लेकर आऊँगा, ठीक है, बिल्कुल लेकर आऊँगा दोस्तों आप सभी के लिए, जो कि विगत वर्षों से है और कई बार एग्ज़ाम में पूछता है, ठीक है। चलिए तो चलिए बताइए इसका आंसर क्या है। छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा तीन पहियों की साइकिल चलाना यह कार्य किस अवस्था में होता है? मतलब एकदम टुकड़ा टुकड़ा बात बोलते रहते हैं ना, एकदम अटक अटक के बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? छोटे छोटे वाक्यों में शब्द, शब्द को तोड़ तोड़ कर बोला जाता है। बच्चे बहुत ही छोटे छोटे रहते हैं और बोलना सीखना प्रारंभ में सीखते हैं। जैसे आप गाड़ी बैला चलाते रहते हैं, तीन चक्के वो जो आता है ना, इस टाइप का रहता है। जैसे अब ये रह गया है ना, ये इस प्रकार का जो साइकिल आता था क्या ये वाला, ठीक है, उसको यहाँ से पकड़ के ये मान लीजिए ये बच्चा है, है ना, ये आपका बच्चा है जो इसको ऐसे पकड़ कर चलाता है, ये एक साइकिल मान लीजिएगा, ठीक है, ये आपका एक साइकिल हो गया है। इस प्रकार का पहला डंडी वाला साइकिल आता था, तीन कोनिया वाला, ठीक है। इसको जब बच्चे चलाते हैं कौन से अवस्था में चलाते हैं, तो ये आपका तीन साल चार साल की अवस्था में चलाते हैं, दो साल तीन साल, है ना। उसको कौन सी अवस्था कहा जाता है? शैशवावस्था, ठीक है, शैशव अवस्था कहा जाता है। बिल्कुल ये देखिए जितने भी ये सब है ना, ऐसे ऐसे एग्जाम में आता है, है ना। चलिए, निम्न में से किस घटना की ओर बालक का सर्वप्रथम आकर्षित होना प्रारंभ करता है? तो देखिए जो घटना है आपका बालक का आकर्षित होना प्रारंभ करता है, ये प्रकाश का, प्रकाश का एक बार याद रखिएगा ना, इसको रट लीजिएगा, इसको रट लीजिएगा एक बार, प्रकाश का, ठीक है। बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए, क्या किया जाना चाहिए? बालक की जो जिज्ञासा होती है, जिज्ञासा का मतलब होता है ललक, इच्छा। बच्चों में बहुत सारी इच्छाएं होती हैं तो उसको शांत करना कहते हैं। जैसे कि कुछ भी, जैसे उसको चॉकलेट चाहिए तो उसको दे देंगे तो शांत हो जाएगा। जैसे उसको आइसक्रीम चाहिए तो आइसक्रीम दे दोगे तो वो बच्चा क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। कोई भी मतलब वो रोने लगेगा नहीं, बिल्कुल जैसे बच्चे रोते हैं ना, ये चाहिए मुझे, वो चाहिए, ये चाहिए, है ना। मैं उसी को बता रहा हूँ, अपने जो एक्सपीरियंस है, मतलब बच्चे लोग आमने सामने मैं देखा हूँ, आस पड़ोस में जो बच्चे रोते रहते हैं वो कुछ चॉकलेट वगैरह दे दोगे ना तो चुप हो जाते हैं, ठीक है। एक बार फिर से मैं कह रहा हूँ, वीडियो कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बताइए कैसा लग रहा है आपको, अच्छा लग रहा है पढ़ने में वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा, सर आपका वीडियो बहुत ही अच्छा है, पार्ट फोर वीडियो ज़रूर लाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बालक भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई थी? देखिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई थी, तो 1930 में हुआ था, ठीक है। भारत में जो बाल विकास की शुरुआत हुई थी 1930 में हुआ था, बिल्कुल याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता उसे असुरक्षा कहते हैं, ठीक है। किशोर अवस्था में चरित्र निर्माण से जो अवस्था संबंधित है वह आपका हो जाएगा आधारहीन आत्मा चेतना की अवस्था, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए, विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताएं प्रस्तुत करता है, यह कथन आपका हर लाख का होता है। इसके बाद है किशोर अवस्था एक नया जन्म है, इसमें उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं का जन्म होता है, यह कथन स्टेनली हॉल का होता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किशोर अवस्था आदर्शों की अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही जीवन के सामान्य समायोजन है। यह परिभाषा देने में है किसका? जीन पियाजे का। याद रखिएगा जीन पियाजे का। और जीन पियाजे की क्लास हम कल लेकर आएंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और subscribe जरूर कीजिएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thanks for watching my video and देखिए कल हम जीन पियाजे वगैरह से बहुत सारे क्वेश्चन लाएंगे जो आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही दोस्तों। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा कि सर आपका वीडियो बहुत ही अच्छा लगता है, तो हम नेक्स्ट टाइम में पार्ट फोर वीडियो लेकर ज़रूर आएंगे। Thanks for watching my video.